Electric field intensity due to two charge sheet. तो फिर देखिए कंस वही बातें, कंसीडर टू चार्ज शीट्स, एक सीट हमारे पास ये है ए एंड एक और सीट है ये हमारे पास बी। ये दो ऐसे सीट हैं ए एंड बी, और ये दोनों चार्ज शीट हैं। मान लो सपोज कीजिए दोनों पर पॉजिटिव चार्ज है। वही बात, इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी ये है, इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी है। हमें Gauss Law को यूज करके Electric field intensity निकालनी है दो सीट्स की वजह। दो क्यों, ज़्यादा भी हो जाएंगी, लेकिन पहले हम दो सीट्स की बात कर लेते हैं। Consider two charge sheets A and B, लिख देंगे सिग्मा वन, ये देखिए, and sigma two, these two are the surface charge density of sheet A and B respectively. ये लिख देंगे। क्या लिख देंगे, लेट सिग्मा वन ये are the surface charge density, surface charge density of A and B respectively. एक और चीज मैं बेटे यहां लिख देता हूं, let E one and E two are electric field intensity due to sheet, charge sheet A and B respectively. ये देखिए बेटे, अब जरा सोचो, भूल जाओ, मुझे बता सकते हो कितनी है? ये है sigma one upon two epsilon naught, ये पहली वाली शीट के लिए है ए के लिए, और ये बी के लिए है sigma two upon two epsilon naught. बेटे इस इन रिजल्ट्स को हम यूज करेंगे। अब सवाल ये है कि electric field intensity at any point हमें निकालना, पॉइंट है कहां? मान लो वो पॉइंट यहां है, सपोज कीजिए कि वो पॉइंट P है, यहां पर है, इन दोनों सीट्स के इस साइड में है, राइट साइड में है। तो यहां पर, और भाई पॉइंट इन दोनों के बीच में भी हो सकता है, यहां पर भी हम निकालेंगे, और पॉइंट इन दोनों के लेफ्ट डायरेक्शन में इधर भी हो सकता है। चलिए पहले मैं पॉइंट P की बात करता हूं, फॉर पॉइंट P।
आप थोड़ा सा ध्यान आपने रखना है, देखना है। इस सीट को तो भूल जाओ, मुझे ये बताओ इस सीट की वजह से पी पॉइंट पर Electric field इंटेंसिटी किधर होगी, कितनी है वो तो हमें पता है, ये ए सीट के लिए है, ये बी सीट के लिए, बट किधर होगी? पॉजिटिव चार्ज है ना, पॉजिटिव चार्ज से तो बाहर की तरफ होता है, तो ये होगी E one, electric field intensity due to sheet E. अच्छा चलिए इसको छोड़ो, इसकी वजह से बताइए इसी पॉइंट पर Electric field इंटेंसिटी, ये भी प्लस में है, तो इसकी वजह से किधर होगी? बाहर की तरफ, बिल्कुल सही कह रहे हो, ये भी इधर ही होगी ई टू। आप क्या देख रहे हैं, पॉइंट पी पर दोनों सीट की वजह से Electric field intensity same direction में है, तो total electric field intensity at point P कितनी हो जाएगी बेटे, बता सकते हो? E is equal to, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है तो दोनों क्या हो जाएंगे, दो वेक्टर जब सेम डायरेक्शन में होते हैं तो ये उनका वेक्टर सम हो जाता है। Put this value of E one and E two from equation one, यहां से इक्वेशन से इनकी वैल्यूज रख दीजिए, sigma one upon two epsilon naught plus sigma two upon two epsilon naught, और प्यारे बच्चों ये देखिए sigma one plus sigma two divide by two epsilon naught into N. This equation gives the electric field intensity at point P due to two parallel charge sheets. अच्छा बेटे, ये तो चलो हमने अलग अलग सीट्स मान ली थी। अगर इन दोनों सीट्स को कोई कहे भाई दोनों तो आइडेंटिकल सीट्स हैं, जब आइडेंटिकल है तो इसका मतलब क्या है, उनकी सरफेस चार्ज डेंसिटी बराबर होगी। For identical sheets sigma one, ये जो इनकी सरफेस चार्ज डेंसिटी है इन दोनों को फिर हम सेम ले लेंगे, एक जैसी अगर सीट है तो। अगर एक जैसी सीट है तो ऊपर वाला इक्वेशन क्या हो जाएगा, फार्मूला क्या बन जाएगा, sigma plus sigma two two हो जाएगा ना, ये दो से दो तो हमारा कैंसिल हो गया है यहाँ पर, और देखिए रिजल्ट आ गया है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। तो this equation give the electric field intensity at point P due to two identical charged sheet which are placed parallel to each other. ये रिजल्ट। आप कोई कहे नहीं पॉइंट क्यू, यहां पर भी हम अलग अलग देखते हैं। पहले इस सीट की वजह से, सीट ए की वजह से Electric field इंटेंसिटी किधर एक्ट करेगी बेटे, ये देखिए ये तो इधर करेगी ना, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज से बाहर की तरफ होती है, तो ये ई वन हो गई। अब बताइए इस सीट की वजह से इस क्यू पॉइंट पर किधर करेगी, Electric field इंटेंसिटी की डायरेक्शन क्या होगी? बिल्कुल ध्यान से देख रहे हो, ध्यान से सुन रहे हो, ये इधर हो जाएगी क्योंकि पॉजिटिव चार्ज से तो बाहर की तरफ होगी। ये अब की बार क्या हो रहा है बेटे, इस पर दो जो इंटेंसिटीज हैं, दो वेक्टर जो हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में हैं, तो net electric field intensity at point Q due to both the sheets कितनी हो जाएगी, क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हैं इसलिए ये सब्ट्रैक्शन हो जाएगा E one minus E two, and put the value of electric field intensity from the equation, direct result रख दीजिए, sigma one upon two epsilon naught minus sigma two upon two epsilon naught sigma two, और ये तो this equation gives the electric field intensity at point Q which lies between the two parallel sheets like this. अब फिर एक और बात कि मान लो दोनों आइडेंटिकल सीट्स हैं तो क्या करोगे, आइडेंटिकल सीट्स के लिए सिग्मा वन बराबर सिग्मा टू और इसको तो फिर हम सिग्मा कर देंगे और दोनों ही सिग्मा ये करोगे तो नेट Electric field इंटेंसिटी कितनी आ जाएगी बेटे, जीरो, क्योंकि दोनों तो सेम हो गई ना, तो then electric field intensity zero. सीधी सी बात है कि अगर दो आइडेंटिकल सीट्स हैं तो उनके बीच में नेट Electric field इंटेंसिटी कितनी होती है, जीरो आ रही है, यूजिंग Gauss Law हमने कर लिया है। बेटे यही नहीं, मान लो तीसरी सीट भी होती, चौथी सीट भी होती, तो, तो भी हम ऐसे ही करेंगे, न्यूमेरिकल्स में ऐसे ही करेंगे, आपको मल्टी सीट्स दे देंगे, वहां चार्ज भी बदल सकते हैं, जरूरी नहीं इस पर पॉजिटिव चार्ज है इस पर नेगेटिव चार्ज है। अब नेगेटिव चार्ज की तरफ हो Electric field इंटेंसिटी होती है, पॉजिटिव चार्ज के बाहर की तरफ होती है, तो थोड़ा सा इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो ना, फिर हमें उस प्रॉब्लम से बाहर आने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। वो प्रॉब्लम हमारे लिए इंटरेस्टिंग, हम चाहते हैं कि जितनी टिपिकल प्रॉब्लम हो, जितनी मुश्किल हालात हो ना, उतना ही लड़ने में मजा आता है। ठीक वो ही क्यों, जब हमारी तैयारी अच्छी होती है फिर हम यही चाहेंगे कि मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन इंटेंसिटी कितनी होगी, ई वन इधर होगी, बिल्कुल छोड़ दो, इस सीट की वजह से बताओ, इसकी वजह से इसमें क्या हो रहा है, यहां पर भी दोनों ई वन और ई टू जो हैं ये सेम डायरेक्शन में हैं, लेकिन पी पॉइंट से अपोजिट में। अगर इधर हम प्लस डायरेक्शन ले रहे थे तो फिर ये दोनों माइनस में हो जाएंगी। तो एट पॉइंट, अब मैं बात कर रहा हूं for point R, E1 and E2 act in same direction but in opposite than the than that in at point P। तो यहां क्या होगा, E, बहुत ही आसानी से E equal to minus ले लेंगे, minus E one minus E two, minus हम कॉमन ले लेते हैं और E1 और E2 की वैल्यू यहां रख देते हैं, sigma one plus sigma two upon two epsilon naught. तो this equation gives the electric field intensity at point R due to two parallel charge sheets. और हम देख रहे हैं electric field intensity at point R is same as that at point P but in opposite direction, P से अपोजिट में है। और अगर ये दोनों आइडेंटिकल शीट्स हैं तो, तो फिर उनकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सेम होगी, और अगर वो सेम होगी तो देखिए क्या होता है। फिर हम इसको ऐसे लिखेंगे, E is equal to two sigma हो जाएगा, और ये इनको कैंसिल कर दीजिए, और आपके पास जो रिजल्ट आएगा बेटे वो आ जाएगा minus sigma upon epsilon naught. तो प्यारे बच्चों इस तरीके से हमने कहीं पर भी, मैंने पहले भी बताया, चाहे दो सीट हो, चाहे ज़्यादा हो, चाहे आइडेंटिकल हो, चाहे डिफरेंट टाइप की हो, चाहे पॉजिटिव चार्ज हो, चाहे नेगेटिव चार्ज सीट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जितनी मर्जी सीट दे दें, हम आसानी से Electric field इंटेंसिटी निकाल सकते हैं यूजिंग Gauss Law. Gauss Law ने बहुत सी समस्याएं हमारी आसान कर दी हैं। तो प्यारे बच्चों, ये प्यारे बच्चों मैं बार-बार आपको कह रहा हूं कि कुछ भी मुश्किल नहीं होता है, उस चीज़ को आसान इंटरेस्ट लेके, मन से, ईमानदारी से, ऑनेस्टली। आप अनेकों टीचर्स के आप सभी वीडियोस देखते हैं, मन से देखिए, सभी सही हैं। अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगती है, आपको समझ में आती हैं, तो प्यारे बच्चों मैं पूरा जो सिलेबस है आपका प्लस वन टू नाइन टेन और आपके आईआईटी से संबंधित प्रॉब्लम्स हैं, आपकी नीट से संबंधित प्रॉब्लम्स हैं, उन क्वेश्चंस को भी हम लेंगे, शॉर्टकट्स भी हम देखें, न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, और तमाम जो फिजिक्स की ये हैं बातें वो हम लोग करने वाले हैं। लेकिन वो तभी संभव है बेटे जब आप इन चीज़ों को देखेंगे और आपके जो मेरे पास फीडबैक आना चाहिए कि आप देख रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, आपको कोई दिक्कत आ रही है तो वो भी मुझे बताएं ताकि उसमें हम लोग रिफॉर्म कर सकें। और अगर आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है, समझ में आ रही है, तो बेटे दूसरों तक भी भेजें, क्योंकि आप ही मीडिया हैं हमारे, आप ही मेरे लिए मोटिव का काम करते हैं। तो आप इस खुद भी सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को कंफर्म करें। खाली ये नहीं कि कह दिया कि उन्होंने सब्सक्राइब कर लिया, बल्कि आप उसको कह करके सब्सक्राइब करें। कोई क्वेरीज हों, कोई प्रॉब्लम्स हैं, वो भी बताएं। साथ में आप ये भी बताएं कि इस स्टूडेंट को भी जो मेरा दोस्त था मैंने जोड़ा और ये उसको भी मैंने सब्सक्राइब करवाया। ये बातें आप हमारे इस नीचे कमेंट बॉक्स में, मैं आप उन सबका रिकॉर्ड मेंटेन करता हूँ कि ये स्टूडेंट्स देख रहे हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अपनी Gauss Law की जो अगली एप्लीकेशन है Electric field इंटेंसिटी, ये फोर्थ एप्लीकेशन है इसकी।
Electric field intensity due to a charged spherical shell, spherical shell. प्यारे बच्चों वही स्टेप अब आप खुद मन ही मन दोहराते रहें, मुझे बताते रहें, मैं बताता जा रहा हूं। सबसे पहले हम चार्ज Spherical Shell कंसीडर कर लेते हैं। ये है वो, consider a charged spherical shell of radius r, और इस पर चार्ज कितना है, plus Q. P is any point, P कोई पॉइंट है at distance small r from the centre of this spherical shell. Spherical shell समझते हो ना, जैसे हमारा बैलून होता है, जैसे फुटबॉल वॉलीबॉल होता है, बस ऐसे है ये, अंदर बिल्कुल खाली है, सरफेस सरफेस है ये, जिसका रेडियस आर और जिस पर चार्ज कितना है प्लस कुछ पूरी सी पूरी सेल के ऊपर। P is any point at distance r from the center of the spherical shell. अब हम क्या करेंगे, अब आप कहोगे सर अब तो इस P पॉइंट से होता हुआ एक गासियन सरफेस बना। अब जरा सोचो, इस सेल से इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्स निकल रही हैं और वो जब P पॉइंट पर पहुंचेंगी तो कैसी शेप लेंगी भाई, गो एक स्फीयर से निकल रही चारों तरफ, तो क्या बनेंगी, एक स्फीयर ही बनेगा। तो construct a sphere through the point P as a Gaussian surface, ये गासियन सरफेस होगा। Let ds is the small surface element, हम लिख दे देते हैं यहाँ पे, let ds is the small surface element. ये ले लिया छोटा सा सरफेस हमने इस गासियन सरफेस पर, ये पूरा स्फीयर है, स्फीयर थ्री डायमेंशनल होता है बेटे। एन, अब ये देखिए इस सरफेस के एन क्या है, N is the unit vector normal to the surface, N is the unit vector normal to it, ये हो गया। अब जरा मुझे बताओ कि इसकी वजह से Electric field इंटेंसिटी किधर होगी, नेचुरल है बाहर की तरफ, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है ना इस पर, तो इंटेंसिटी यहां पर कितनी होगी, ऊपर की तरफ ही होगी, बाहर की तरफ होगी। E is the Electric field intensity, ये चीजें हमने देख ली। अब बेटे यहां ये पी पॉइंट हमने आर डिस्टेंस पर लिया है, यहां पर ये है वो पी पॉइंट। यहां तीन केसेस हो सकते हैं भाई। ये पॉइंट बाहर हो सकता है इस सेल से, ये पॉइंट सरफेस पर भी हो सकता है, और ये पॉइंट इस सेल के अंदर भी हो सकता है। हमें तीनों ही केसेस यहां करने होंगे कि पॉइंट जब बाहर हो, outside the spherical shell, point is on the spherical shell, और point lies inside the spherical shell, तीनों ही केसेस में। चलिए पहले पहला ही केस कर रहे हैं। पहला केस क्या है हमारा कि if small r is greater than R, R क्या है? Radius of the spherical shell. Small r क्या है? Distance from the centre. क्योंकि पॉइंट बाहर लाई कर रहा है तो ये स्मॉल are तो कैपिटल आर से, यानी कि पॉइंट कहां है? Outside. Point is outside the spherical shell. चलिए बना दिया हमने। अब मुझे बताइए कि electric flux linked with this Gaussian surface, क्योंकि एक ये सेल है ना यहां पर, तो ये स्फीयर है, तो स्फीयर का तो एक ही सरफेस है, तो यहां तो हमारे लिए इजी हो गया। तो बताइए electric flux linked with the Gaussian surface, बताइए electric flux linked with the Gaussian surface, बताइए बेटे कितना होगा? वो आपको पता ही है, ये हो जाएगा ई, Electric field इंटेंसिटी है, एन डी एस, और ये तो सिर्फ स्मॉल सरफेस एरिया सीधे, और पूरे के लिए करेंगे क्लोज सरफेस के लिए, तो ये देखिए इंटीग्रेट कर दिया है। अब आप यहां मुझे बताइए जरा, ई और एन एक सेम डायरेक्शन में या नहीं है? है ना, ये दोनों सेम डायरेक्शन में। आप क्या लिखेंगे? H E and N are in same direction, therefore theta is zero degree, और cos theta is equal to cos zero, और cos जीरो कितना होता है? वन। तो ये इक्वेशन हमारी क्या देगी? इलेक्ट्रिक फ्लक्स। बताओ बेटे, हम इसको इस तरह से लिखेंगे, ई क्योंकि कांस्टेंट है बाहर ले लिया है, और E D S cos theta, इसको क्या लिखेंगे? डी एस कोस थीटा, और कोस थीटा तो कितना है बेटे, यहां पर खुद देख रहे हैं कोस थीटा वन है, तो ये भी वन हो गया। अच्छा ये तो स्मॉल सरफेस है, इस छोटे से एलिमेंट को हमने लिया था, इस पूरे स्फीयर का सरफेस एरिया बता सकते हो? पूरी, पूरे इसका, पूरे गासियन सरफेस का। ये है हमारा गासियन सरफेस।
Total electric flux link to the, इसका पूरे का एरिया, अगर ऐसे छोटे छोटे सारे हो उन सबको जोड़ कर देंगे तो टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा बेटे, E into four pi R square. तो ये आ गया बेटे इलेक्ट्रिक, टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ गया हमारा, total electric flux linked with the Gaussian. एक स्टेप पूरा हुआ है, एक और स्टेप था। अब क्या करें, अब मुझे जरा सोच के बताइए, देख करके बताइए कि इस पूरे सरफेस में, स्फीयर के अंदर, इस गासियन सरफेस के अंदर चार्ज कितना है। अगर वो बता दोगे फिर तो मैं एक और तरीके से हम Gauss Law को यूज करके इलेक्ट्रिक फ्लक्स, क्योंकि उसको वन बाई एप्सिलॉन नोट से मल्टीप्लाई कर देंगे अगर चार्ज तो बता दोगे। आपके सामने है, आप कहोगे सर ये Spherical Shell इसके अंदर ही तो है और इसी पर तो चार्ज है प्लस क्यू, तो फिर इसके इस गासियन सरफेस में भी कितना चार्ज हुआ, इसके अंदर क्यू ही तो हुआ, तो इसी क्यू को एक बटा एप्सिलॉन नोट से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो इलेक्ट्रिक फ्लक्स आ जाएगा। यूजिंग Gauss Law, यूजिंग, फिर तो Gauss Law हम यूज कर सकते हैं। Electric flux linked with the close surface it is equal to Q by epsilon naught. ये इक्वेशन नंबर दो आ गई। अब देखिए ये इक्वेशन भी हमने अलग तरीके से इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकाला, दूसरी ये हमने Gauss Law को यूज करके निकाल लिया, दोनों हैं तो सेम ना, तो इन दोनों को इक्वेट कर दीजिए। On equating equation one and two we write E is equal to E into four pi R square is equal to Q by epsilon naught. और हमने क्या कहा था, हमें क्या करना है, electric field intensity due to a spherical shell ये निकालना है, तो इसी को एक तरफ रख लीजिए राइट साइड में, बाकी सबको राइट साइड में लेकर जाइए। चलिए देखते हैं, ई को तो एक तरफ रख लीजिए, E is equal to one और फोर पाई एप्सिलॉन नोट, ये देखिए इसको मैं नीचे ले आया हूं, क्यू बाई आर स्क्वायर, ये आ गया बेटे। This equation gives the electric field intensity at any point outside the spherical shell, और ये किससे निकाला है, यूजिंग Gauss Law, ये आ गया। फिर वही बात, अगर ये जो आपकी Spherical Shell है ये किसी मीडियम में होती तो फिर के के स्थान यहां पर उस मीडियम का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी आ जाता, और अगर नहीं है तो फिर वैक्यूम है। एक और चीज हम देख रहे हैं, electric field intensity is inversely proportional to the square of the distance. जैसे जैसे इस सेंटर से हम दूर जाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी डिक्रीज होती जाती है। और एक और बात, if R is infinity then electric field intensity will be zero. कहां जाकर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी, इंफिनिटी पर जाके जीरो हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हमने पहला केस कर लिया बेटे कि जब पॉइंट बाहर लाई कर रहा हो, When point lies outside the spherical shell, then the electric field intensity is given by this formula. ये आ गया आपको। चलिए एक और केस, अगर ये पॉइंट इस Spherical Shell के ऊपर ही लाई कर रहा हो तो ये दूसरा केस, ये हमारा पहला केस था, अब मैं सेकंड केस करने जा रहा हूं यहां पर। इफ या when small r is equal to R, देखिए बेटे अगर पॉइंट सेल पर ही लाई कर रहा है तो ये स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर ही होगा, तो हम आर बराबर आर यानी क्या लिखेंगे हम, point lies on shell, spherical shell. तो फिर ये इक्वेशन जो हमारी है ये क्या देगी बेटे, स्मॉल आर के स्थान पर ही बस और तो सब वही होगा, ये आ जाएगा। और Electric field इंटेंसिटी हमारे पास क्या आ जाएगी, E is equal to 1 और 4 pi epsilon naught Q by R square. ये बिल्कुल कुछ नहीं करना पड़ा हमें, बस ये थोड़ा सा चेंज आ जाएगा। ये तब होगा, यानी कि this equation gives the electric field intensity on the charged spherical shell. तीसरा केस भी हम यहाँ गए, मान लो ये पी पॉइंट हमारा इस सेल के अंदर होता, सेल कैसी है बाहर, ये देखिए तीसरा ही केस हम लोग कर रहे हैं। If small r is less than R, अगर ये पॉइंट हमारा यहां होगा तो ये स्मॉल आर तो इतना रह जाएगा ना, तो फिर ये कैपिटल आर से तो कम हो जाएगा, यानी कि जो पॉइंट है वो अंदर लाई कर रहा है, इनसाइड। अब मुझे बताइए जब पॉइंट अंदर है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि चार्ज किसी भी बॉडी के आउटर सरफेस पर ही रहता है, अंदर चार्ज कितना है, जीरो रहता है। अगर मैं because there is no charge inside the shell and so Q is zero, तो this equation now gives E is equal to zero, यानी कि electric field intensity inside the spherical shell is zero. तो इस तरीके से बेटे हमने इस एप्लीकेशन को कर लिया, electric field intensity due to a charge spherical shell. कोई मुश्किल चीज आपको यहां नजर नहीं आई, आपने देख लिया क्या कैसे किया हमने। अगर मैं इसको एक ग्राफ के द्वारा हम दिखाना की कोशिश करें तो बेटे देखिए बेटे।
देखिए आ रही है ये इधर Electric field इंटेंसिटी और ये हमारी Spherical Shell है। अब ये देखिए यहां पर आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर। अगर मैं इधर जाऊं तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस आर। अब देखिए, और यहां आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। अब यहां से अगर मैं और इंटेंसिटी को इधर ले रहे हैं, आर को इधर, तो यहां बताइए अंदर Electric field इंटेंसिटी कितनी है, कितनी आई थी हमारी, जीरो। तो ये वाला ये ग्राफ ऐसे आ जाएगा, ये देखिए। और सरफेस पर एकदम मैक्सिमम हो जाती है, ये सरफेस पर है, आर इतनी हो गई, ये एकदम इतनी Electric field इंटेंसिटी है। और जैसे जैसे हम बाहर की तरफ जाएंगे तो फिर घटने लगती है और ये फिर पैरेलल हो जाती है बेटे, पैरेलल। इसका मतलब यहाँ से हमें क्या पता चला, E is inversely proportional to square. यहाँ पर देखो हमने बताया था। और अगर मैं इस साइड की भी बात करता हूँ तो यहाँ पर भी वही है, यहाँ तो जीरो है अंदर, अंदर तो Electric field इंटेंसिटी कितनी है, जीरो है पूरे में कहीं पर भी, यहाँ एकदम मैक्सिमम हो जाती है और इसके बाद फिर बाहर की तरफ ये ऐसे जाती है, ऐसे। तो प्यारे बच्चों ये यहाँ पर भी वही, तो वो तो चारों तरफ एक ही बात है। तो ये इस तरीके से प्रॉपरली करोगे तो कोई मुश्किल आने वाली नहीं है। चलिए नेक्स्ट एप्लीकेशन मैं आपको यही बता देता हूं, इसी डायग्राम से बता देता हूं, और वो एप्लीकेशन है हमारी। अब तो बेटे आपकी मास्टरी होगी होगी, आपको अब आइडिया हो गया होगा, आपको रटने की ही जरूरत नहीं है। कुछ भी कहे, चाहे Spherical Shell कहे, चाहे स्फीयर कहे, चार्ज लाइन कहे, कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले वो कंसीडर कर लो वो जो चीज, फिर पॉइंट कंसीडर कर लो, पॉइंट से होता हुआ गासियन सरफेस बना दो और फिर टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकाल लो, उसको जोड़ कर दो, फिर Gauss Law को लगा करके इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालो, दोनों को इक्वेट कर दो, ई एक तरफ बाकी सारी चीज दूसरी तरफ, हो गया काम आसान। चलिए अब मैं बात कर रहा हूं next application, electric field intensity due to a charged sphere. ये है, कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल पहले की ही तरह करना है। क्या कहेंगे इसका पार्ट, क्योंकि जो स्फीयर होता है सॉलिड स्फीयर है, ये Spherical Shell जो होती है ना बिल्कुल होलो होती है, और ये क्या है, चार्ज सॉलिड स्फीयर, ये अंदर से भी भरा हुआ है और अंदर भी चार्ज है, इसमें इस पूरे में चार्ज भरा हुआ है। हम क्या लिखेंगे, consider a solid charged sphere of radius R, charge plus Q. इस पर चार्ज कितना है, प्लस क्यू।
अब P is any point at distance, आप बोलते जाइए मनी मन, क्योंकि वो रिपीट हो रहा है, वही चीज है, वैसी है ना। बाहर से देखने में तो स्फीयर या Spherical Shell एक जैसी ही दिखेंगी। P is any point at distance r from the center of the solid sphere. ds is the small, अच्छा P is any point, draw a sphere, Gaussian surface कैसा बनेगा, यहां भी स्फेरिकल बनेगा, तो draw a sphere through the point P as a Gaussian surface. ds is the small surface element. ऐसी चीजें राइज होंगे बेटे। पहला, if point lies outside the spherical shell, point may lies on the surface, point may lies inside. चलिए पहले पॉइंट बाहर लाई कर रहा है, पहला ही case. If r is greater than r, it means that point lies outside the spherical shell. So electric flux linked with the Gaussian surface कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वही मास्टर फार्मूला हमारा। Because E and N are in same direction, theta is zero, cos theta is zero, ये हो गया। So electric flux linked with the Gaussian surface यही आ गया। यहां तक कोई चेंज नहीं, क्योंकि Spherical Shell हो या सॉलिड स्फीयर हो, बाहर वाले पॉइंट के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आ गया। अब मुझे बताइए, एक तरीके से हमने इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकाल दिया है बेटे, दिस इज दैट। अब एक और तरीका, अब मुझे बताइए इस गासियन सरफेस के अंदर चार्ज कितना है, पूरा स्फीयर अंदर ही तो है पहले की तरह, बिकॉज तो using Gauss law electric flux is equal to this. अब इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू, दोनों का लेफ्ट साइड सेम है तो दोनों का राइट साइड भी सेम होगा। On equating these two equations, E को हमने एक तरफ रखा, बाकी सारी चीजों को हमने राइट साइड में ले गई और यहां आकर के हमने कहा, क्या कहा, this equation give the electric field intensity at any point outside the spherical shell. और अगर यहां पहले बताया था if the sphere is placed in a medium then place the dielectric constant K also here, जो एप्सिलॉन नोट है उसके स्थान पर। और यहां पर भी हम देख रहे हैं electric field intensity is inversely proportional to the square of distance from the centre of the sphere, बिल्कुल सही। अब दूसरा केस करते हैं बेटा इसमें। अब ये पॉइंट मान लो इस स्फीयर के यहां पर हो, सरफेस पर हो, तब भी कोई खास अंतर नहीं आएगा। If r equal to r, ये देखिए, if the point lies on the surface of the solid sphere, तो ये होगा और हमारे पास यही रिजल्ट आ जाएगा। जब स्मॉल आर है वहां पर कैपिटल आर आ जाएगा ये।
अब जो मैं बात करने जा रहा हूं बेटे, थर्ड जो पॉइंट है वो अब हमें देखना होगा, क्योंकि यहां डिफरेंस होने वाला है। वहां तो वेकेंट बिल्कुल खाली थे ही अंदर से, तो अंदर चार्ज था ही नहीं। यहां क्या है, यहां पर तो अंदर भी चार्ज है। अगर पॉइंट अंदर लाई कर रहा है तब अब हमें रिजल्ट्स दूसरा पूरा प्रोसीजर जो है वो करना पड़ेगा। यानी कि देखिए कि ये है हमारे पास हमारा स्फीयर और पॉइंट ये इसका रेडियस कितना है, आर है। पॉइंट कहां लाई कर रहा है, अंदर है। ये है P is the any point, क्योंकि तीसरा जो केस अब हम लोग कर रहे हैं यहां पर कि जब पॉइंट लाइज इनसाइड दिस, जब पॉइंट अंदर लाई कर रहा है तब कितना होगा वो देख लीजिए बेटे। ये थर्ड केस जो मैं यहां पर कर रहा हूं, केस थ्री, कि when r is less than r, यानी point lies inside the solid sphere, तो फिर यहां पर वो, लेकिन इसके अंदर अंदर चार्ज कितना है वो मान लेते हैं क्यू डैश। फिर वही बात, ds is the small surface element, यहां पर भी हमने मान लिया। N is unit vector normal to it और E is the electric field intensity, ये होगी बेटे। तो electric flux linked with this Gaussian surface, इस इसके, अब मैं इसकी बात कर रहा हूं, कितना हो जाएगा बेटे, electric flux linked with the Gaussian से वो पूरा जो प्रोसीजर था जो इस पॉइंट के लिए किया था वो आप इसके लिए कर लेंगे, कोई अंतर नहीं। चलिए देखते हैं, electric flux linked with this Gaussian surface कितना हो जाएगा, E D S cos theta. आप पूरे के लिए करेंगे तो हम इसको ऐसे कर देते हैं। अब बताइए, as E and N are in same direction, as E and N are in same direction, ये सेम डायरेक्शन में है, तो बेटे जब सेम डायरेक्शन में है तो इनके बीच में थीटा कितना हो जाएगा, जीरो, और cos theta is equal to cos zero और cos zero is equal to one. तो फिर ये इक्वेशन हमें क्या बताएगी, ये देखिए, electric flux is equal to कितना हो जाएगा, ई इंटू डी एस। क्यों? क्योंकि कोस जीरो तो वन हो गया है। अब इसका इसका भी ये देखो, ये स्मॉल सरफेस एलिमेंट है, तो इस पूरे स्फीयर का जिसका रेडियस स्मॉल आर है, यही है बस, कितना हो जाएगा बेटे, पहले की तरह ये हो जाएगा E into four pi R square. एक इक्वेशन तो ये आ गई। अब यूजिंग Gauss Law, इस इस के अंदर कितना चार्ज है बेटे ये देख लीजिए, क्यू डैश मानना है हमने, तो कितना हो जाएगा using Gauss law, Using Gauss law electric flux linked with the Gaussian surface कितना हो जाएगा, क्यू डैश बाई एप्सिलॉन। लेकिन ये क्यू डैश तो हमने माना है, एक्चुअल में कितना है ये? मैं ये कहूं कि if is the charge density, charge density of solid sphere, यानी कि charge per unit volume, unit volume में इतना चार्ज है, तो बता सकते हैं इसका वॉल्यूम कितना है, स्फीयर है ना, स्फीयर का वॉल्यूम तो आपको पता ही है, यानी कि क्यू डैश कितना हो जाएगा, four pi three pi r cube into density. ये हो गया ना, चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम है और इसका वॉल्यूम कितना है वो इतना है, तो बस फिर तो कोई बात नहीं, क्यू डैश के स्थान पर हम ये चीज लिख सकते हैं। लिख दीजिए यहां पर, ये कितना आ जाएगा, four by three pi r cube, ये देखिए डेंसिटी और नीचे एप्सिलॉन नोट है। ये इक्वेशन नंबर हमारे पास दो आ गई, आ गया ना वो दोनों इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, दोनों का लेफ्ट साइड बराबर है तो दोनों का राइट साइड भी बराबर होगा। On equating equation one and two, E ये देखिए ये और ये बराबर होंगी, तो E into four pi r square it is equal to four pi three pi r cube epsilon naught density. जो कटते हैं वो काट दीजिए, जैसे फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया है, आर स्क्वायर से ये एक पावर तीन है, इधर आर रह गया है, ई को एक तरफ रख लीजिए बेटे और बाकी सारी चीजें दूसरी तरफ लेके जाइए, तो हमारे पास क्या बच गया, r divide by three epsilon naught. This equation gives the electric field intensity at any point inside the solid charge sphere. और ये किससे निकाला है, यूजिंग Gauss Law. यहां से स्पेशल केसेस देखिए बेटे, अब मैं जो स्पेशल केसेस यहां आपको बताने जा रहा हूं वो देखिए इस इक्वेशन में कि अगर ये पॉइंट, ये पॉइंट सेंटर पर होता, ये पॉइंट यहां इसके यहां लिया है मैंने, ये पॉइंट सेंटर पर होता, एट सेंटर, पहला ही केस, अगर सेंटर पर होगा तो आर कितना हो जाएगा बेटे, जीरो हो जाता ना। ये ये पॉइंट अगर यहां होता तो ये स्मॉल आर की वैल्यू कितनी, जीरो, और यहां अगर हम जीरो कर देंगे तो Electric field इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो। वही बात अगर किसी मीडियम में है तो उसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी आ जाएगा यहां, नहीं है तो कोई बात नहीं, नहीं है तो फ्री स्पेस लेके चलेंगे। तो electric field intensity at the centre of the charge sphere कितना हो जाएगा, जी।
लेकिन एक और चीज देख रहे हैं, सेंटर से जैसे जैसे हम बाहर की तरफ जाएंगे तो Electric field इंटेंसिटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर है। ये देखिए, क्योंकि ये सब तो कांस्टेंट है, तो जैसे जैसे आर इंक्रीज करेंगे तो Electric field इंटेंसिटी भी बढ़ेगी, यानी electric field intensity is directly proportional to R. और कहां जाके मैक्सिमम हो जाएगी? सरफेस पर। और उसके बाद जब दूर जाएंगे तो inversely proportional to the square of distance आती है। तो प्यारे बच्चों, अगर इसे हम ग्राफ से देखना चाहें, इसी चीज को पूरे को ग्राफ के द्वारा देखना चाहें तो देखिए कैसा आता है, कैसे रिजल्ट्स हमारे पास आते हैं। मान लो हमारे पास, जरा सोचिए, ये एक स्फीयर है और यहां पर हम ले रहे हैं, इधर हम आर ले लेते हैं बेटे, और ये इसका सेंटर है। यहां पर आर की वैल्यू कितनी है? जीरो है, और ये इसका सरफेस है। यहां पर इस आर की वैल्यू कितनी हो गई? R is equal to plus R, radius के बराबर है ना ये। और ऐसे इधर यहां पर आर की वैल्यू कितनी होगी? यहां पे माइनस आर. इधर हम Electric field इंटेंसिटी ले रहे हैं बेटे। आप मुझे एक बात बताइए कि centre electric field intensity at centre was कितनी थी? जीरो। तो हमारे पास ये पॉइंट आ गया। और सेंटर से जैसे जैसे हम सरफेस की तरफ जाते हैं तो intensity is directly proportional to R आई थी, ये देखिए। तो ये रिजल्ट, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ जाएगा, ये देखिए यहां तक आ गया और ये सरफेस पर आ गए हैं मैक्सिमम। इधर जाएं चाहे इधर जाएं, क्योंकि अंदर क्या है, E is directly proportional to R. और इधर भी वही बात है, देखिए यहां पर भी वही है, यहां पर आके मैक्सिमम हो गई है। अब आगे देखिए, जब इससे बाहर जाएंगे तो it will decrease like this. और ऐसे ही क्योंकि बाहर अगर हम जाते हैं तो electric field intensity is directly proportional, inversely proportional to the square of distance, ठीक ऐसे ही इधर भी। तो इस तरीके से बेटे अगर आप किसी भी टॉपिक को मन से करते हैं, ढंग से करते हैं, आप अगर स्कोरिंग करनी है, मैं आपको एक मास्टर चीज बताता हूं, पेपर अटेम्प्ट सभी करते हैं, लेकिन कुछ बच्चों के बहुत ज़्यादा नंबर आते हैं, कुछ बच्चों के कम नंबर आते हैं। कारण ये होता है कि कुछ बच्चों ने उस आर्टिकल को सही सबने लिखा है। अगर वो पांच नंबर का क्वेश्चन है तो किसी के उसी में पांच आ रहे हैं, किसी को एक आ रहा है, किसी को दो आ रहे हैं। ऐसा क्यों? कारण ये है कि कुछ बच्चों ने उसको बहुत अच्छा लिखा है, दूसरों के कंपेरेटिवली अच्छा लिखा है। यानी कि आपके नंबर आ रहे हैं, इसमें सिर्फ आपकी मेहनत ही नहीं बल्कि इसमें दूसरे भी योगदान करते हैं। अगर आपने दूसरों से अच्छा लिख दिया तो आपके ज़्यादा नंबर आ गए हैं। अगर आपसे अच्छा किसी और ने लिख दिया, सही तो आप भी हैं, तो आपके नंबर बिना बात कम हो गए, क्योंकि अंतर तो डालना है ना। तो जो मार्क्स होते हैं, कंपटीशन जहां होता है वहां अपने आप को बेस्ट सिद्ध करना होता है। तो प्यारे बच्चों बढ़िया अच्छी तरीके से क्वेश्चंस को कीजिए, बढ़िया, तो फिर देखना आप दूसरों से हट के हो जाओगे, और यही अपना एम है। प्यारे बच्चों, आपको सबसे आगे लेके जाना, बेस्ट करना, ये मेरा उद्देश्य है। और आप सिर्फ इतना ही करें कि रेगुलरली क्लास अटेंड करें, आपने वीडियोज़ को देखें। और दूसरी एक बात जो अक्सर मैं आपको कहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में ये जब वीडियोज़ पहुँचें, ये मेरा उद्देश्य है, मेरा मोटिव है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा देश के उन बच्चों की सेवा कर सकूं, उन बच्चों को फिजिक्स पढ़ा सकूं, समझा सकूं जो किसी वजह से नहीं जा पाते हैं इधर उधर, और बहुत ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहता है। तो प्यारे बच्चों सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे, और किस बच्चे ने कितना इसको सब्सक्राइब कितने बच्चों तक पहुंचाया है एक्चुअल में। अपने दोस्त के ऊपर तो हम बाउंडेशन डाल सकते हैं ना कि तुम इसको एक बार तो देखो, क्योंकि एक बार तो हमें इसको उससे ज़बरदस्ती कह कर के सब्सक्राइब करना, उसके बाद तो वो अपने आप ही आपका एहसान मानता है, बल्कि वो खुद दूसरों को उसको शेयर करेगा। तो इतना आप करते रहें, वीडियो को ध्यान से देखें, और जो भी डाउट्स हों वो कमेंट बॉक्स में जाके लिख दें, और अपना ये जो आइकॉन दे रखा है इसको प्रेस करके और अपने इस चैनल को Physics by IC Sir इसको सब्सक्राइब कर लें।